हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे और आप अपना जो भी काम कर रहे हैं, जिस भी एग्ज़ाम के आप लोग प्रिपरेशन कर रहे हैं, अच्छे से कर रहे होंगे। जैसा कि मुझसे ज़्यादा आप लोगों को इंतज़ार था मेरी जॉब लगने का, और उसके बाद आप लोगों को इंतज़ार ये भी था कि मैंने आप लोगों को बताया नहीं था। तो सबसे पहले तो मैं आप लोगों को सॉरी बोलना चाहती हूँ कि मैंने इतना टाइम लगा दिया, लेकिन फ्रेंड यकीन मानिएगा कि बस ये जो टाइम चल रहा था, ये जो शेड्यूल चल रहा था, इतना बिजी चला कि आप लोगों से मेरी कनेक्टिविटी बिल्कुल दूर हो गई थी। तो चलिए अब मैं बात करती हूँ कि हाँ, फाइनली I did it. मैंने जो मैं अपना टारगेट लेकर के चली थी वो एक छोटा सा टारगेट मैंने अचीव कर लिया है। आप सभी को पता होगा जैसे कि टीजीटी इंग्लिश का रिजल्ट आया था, सारे सब्जेक्ट का आया था, जिसमें मेरा टीजीटी इंग्लिश पोस्ट पर मेरा सिलेक्शन हो गया है। मुझे डिस्ट्रिक्ट गुरुग्राम मिला है। बाकी काफ़ी ऐसे लोग थे जिन लोगों ने मेरे साथ प्रिपरेशन स्टार्ट की थी, तो उनमें भी काफ़ी का सिलेक्शन हुआ होगा। और ये बात बताने का सिर्फ मेरा मकसद ये नहीं कि भाई मैंने बहुत सारा अचीव कर लिया है, नहीं, बस ये तो एक छोटी सी शुरुआत थी। और इस शुरुआत के साथ ही मैं अपने साथ जोड़ करके आप लोगों को थोड़ा सा मोटिवेट करना चाहती हूँ जिनका देखिए इस भर्ती में सिलेक्शन नहीं हुआ, जिन्होंने तैयारी की थी, कोई बात नहीं फ्रेंड्स, नहीं हुआ, आप अपनी तैयारी में लगे रहो, आपका इसमें नहीं हुआ किसी और में हो जाएगा। देखो हमेशा ये मान करके अपनी मेहनत के ऊपर विश्वास करो और ये सोचो कि आपके लिए जो ईश्वर जो करेगा वो अच्छा करेगा। आपने मेरा जो फेलियर्स हैं वो आपने देखी ही है, मेरी जो पूरी जर्नी है मैंने आप लोगों के साथ शेयर की है, मैंने आप लोगों को टाइम टू टाइम गाइड भी किया है, आप लोगों को मैंने htet से रिलेटेड लास्ट टाइम वीडियोस भी बनाई थी, आप लोगों की हेल्प करने की कोशिश भी की थी। आप लोग अभी भी बोल रहे हैं, लेकिन अभी जो शेड्यूल चल रहा है वो इतना टाइट चल रहा है कि उसमें मैं चाहकर भी आप लोगों को टाइम नहीं दे पा रही हूँ। तो मुझे उसी हिसाब से पहले देखना पड़ेगा, क्योंकि फ्रेंड्स अब मेरी जो फर्स्ट प्रायोरिटी है वो बिल्कुल वे छोटे-छोटे बच्चे बन जाते हैं जो हमारे भरोसे स्कूल में आते हैं। ये नहीं है कि हमारी जॉब लग गई और बस हम हो गए फ्री, नहीं, बल्कि मैं ये सोचती थी कि जॉब लगने के बाद थोड़ी फ्री हो जाऊंगी, लेकिन जॉब लगने के बाद तो इतना प्रेशर आ गया है, इतनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज आ गई हैं जिनको मुझे पूरा करना है, और मैं पूरी कोशिश करूंगी कि अपनी ईमानदारी से उनको पूरा कर पाऊँ। तो भाई अब बात करते हैं आप लोगों की। देखिए जिनका htet क्लियर नहीं हुआ है वो अपने htet की प्रिपरेशन कीजिएगा, और आप लोगों को मैं सारी चीज़ें बताऊंगी कि भाई मैंने किस प्रकार से तैयारी स्टार्ट की थी, क्या-क्या मैंने फेस किया। आप सभी को पता है मैं एक जॉइंट फैमिली के बीच में रही हूँ और किस प्रकार से मैंने अपने बच्चों के साथ अपनी स्टडी को जारी रखा। और हाँ बिल्कुल बेशक से ये एक छोटी सी ही जॉब हो, कई लोग सोचेंगे कि भाई क्या मतलब छोटी सी ही जॉब मिली है, लेकिन फ्रेंड्स यकीन मानना टीचर की जो जॉब जितनी मतलब रिस्पेक्ट मिलती है, जितना आपको बच्चे प्यार देते हैं, मुझे नहीं लगता कोई और डेजिग्नेशन होगा उसके अंदर ऐसा होगा, चाहे उसमें सैलरी आपको ज़्यादा मिलती हो, लेकिन इतनी जो आपको रिस्पेक्ट है, और सबसे बड़ा तो आपका जो सेल्फ रिस्पेक्ट है, और सबसे बड़ा आप लोगों का जो भाई होता है एक अंदर से कि हाँ भाई मुझे ये करना है, तो जब आप उसको अचीव करते हो तो आपको जो खुशी मिलती है वो अलग ही मिलती है। खुशी पैसों से नहीं तुलती है, खुशी आपके जो सेल्फ सेटिस्फैक्शन आपको मिलता है उससे तुलती है। एक बात और, आप लोग जिनका अभी सिलेक्शन नहीं हुआ है या जिन्होंने अभी तैयारी स्टार्ट की नहीं की है या जिन्होंने अभी तैयारी स्टार्ट की है, तो आप लोग अपनी ज़िंदगी में फ्रेंड्स बस एक बात याद रखना कि जो लाइन में आप लगे हो कि मुझे जॉब चाहिए, तो उस लाइन से कभी कट मत होना। अगर आप लोग उससे कट हो जाओगे तो आप लोग भीड़ से पीछे हो जाओगे। आपको उस लाइन में लगे रहना है और आपका जो कर्म बनता है कि भाई आपको पढ़ाई जारी रखनी है, जैसे भी आपको जितना भी टाइम मिले, आपको चाहे एक घंटा मिले, लेकिन आप डेली पढ़ो। फ्रेंड्स वो फीलिंग्स अलग ही होती है जब रिजल्ट आता है और उस लिस्ट में आप अपना नाम देखते हो। मैं अब आपके सामने उस फीलिंग्स को मतलब जाहिर नहीं कर पा रही, लेकिन मैं अब भी उस चीज़ को याद करती हूँ तो आप मानो कि बॉडी में गूज बम्स आने लगते हैं। तो वही फीलिंग्स आप लोगों को भी लेनी है और उसके लिए आप लोगों को प्रिपरेशन करनी है। आप लोगों की जैसी भी कंडीशन है, जो भी कंडीशन है, आपको उन्हीं कंडीशन में अपनी स्टडी को बरकरार रखना है। बाकी टाइम टू टाइम आप लोगों से मिलती रहूँगी। एक छोटी सी अपडेट थी जो मैं चाहती थी कि आप लोगों का हक बनता है जानने का, बहुत टाइम से चाह रही थी लेकिन आप लोगों के लिए रिकॉर्ड नहीं कर पा रही थी, तो आज मैंने टाइम लगाकर आप लोगों के लिए रिकॉर्ड किया है। आप सभी लोग निश्चिंत हो जाइएगा, मेरी जॉब लग चुकी है, तो मेरी टेंशन आप लोग मत लीजिएगा, क्योंकि आप लोग कमेंट में करते हैं अभी भी कि आपका सिलेक्शन हुआ या नहीं हुआ। तो टीजीटी इंग्लिश की पोस्ट पर मेरा गुरुग्राम डिस्ट्रिक्ट में सिलेक्शन हो चुका है। हालांकि आप सभी को पता है कि मेरा रेवाड़ी डिस्ट्रिक्ट था, लेकिन मुझे रेवाड़ी डिस्ट्रिक्ट ना मिल करके गुरुग्राम डिस्ट्रिक्ट मिला है, घर से थोड़ा दूर मिल गया है। कोई बात नहीं, हो जाएगा मैनेज, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आप लोग अपनी प्रिपरेशन में कंटिन्यू रहिएगा। आपके जो भी डाउट्स होते हैं आप मुझसे पूछिएगा, मुझे जैसे भी टाइम मिलेगा आपके डाउट्स को सोल्व करने की कोशिश करूँगी। और जिनको टीचर बनना है हरियाणा के अंदर, तो स्पेशली उनका पहला टारगेट htet होना चाहिए। तो आप लोग अभी आपका जो अपकमिंग htet है उसके लिए आप लोग प्रिपरेशन कीजिएगा, ठीक है। बाकी आपको किस प्रकार से प्रिपरेशन करनी है, आपका एग्ज़ाम कब होगा, इसके बारे में भी आपको जल्द ही वीडियो मिल जाएगी। तब तक आप लोग जुड़े रहिएगा और बस मैं यही बोलूँगी कि लाइन से कट मत होइएगा, आप लोग भी ज़रूर अचीव कर पाएंगे। और मैं बिल्कुल उम्मीद करती हूँ और प्रे भी करती हूँ कि अगले अध्यापक दिवस पर आप भी कहीं ना कहीं टीचर बन करके जाओ। वो जो फीलिंग्स थी टीचर्स डे के दिन, वो मैं आप लोगों के सामने शब्दों में व्यक्त नहीं कर सकती।
कि भाई जो आप लोगों को रिस्पेक्ट मिली थी, जिस चीज़ को आपने अनुभव किया, उसको आप लोग ही समझ सकते हो। तो बस यही बोलूँगी कि अगले टीचर्स डे तक आप सभी लोग भी अपने अपने स्कूल में एज ए टीचर पहुँचोगे, ऐसी मैं आपसे उम्मीद भी करती हूँ। और मुझे पता है आप लोग मेरी उम्मीद नहीं तोड़ोगे। तो आप लोग अपनी पढ़ाई में कंटिन्यू रहिएगा, प्रिपरेशन करते रहिएगा, एक दिन आपको success ज़रूर मिलेगी और मेरे साथ जुड़े रहिएगा। All the best.